Hello and welcome to Embibe Achieve SSC and Railway Exam and very good morning to all. मेरा नाम है Shefali rathore और आज हम कंटिन्यू कर रहे हैं एक सीरीज, जैसे कि ऑलरेडी हम, अ, फोर्थ सेशन जो है वो कर चुके हैं। तो अगेन आज है अपना फिफ्थ डे और हम SSC CGL के ही मॉक टेस्ट को कंटिन्यू कर रहे हैं। जनरल स्टडी के मॉक टेस्ट जो है वो हमारे आज के कंटिन्यू होंगे। चलिए तो रेडी है, स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। अगर आपने अभी तक embibe का ऐप डाउनलोड नहीं किया है सो प्लीज इस एप्लीकेशन को जरूर डाउनलोड कर लें। अगर आप ये एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं करोगे तो SSC CGL का जो बुक है इस बुक को भी आप एक्सेस नहीं कर पाओगे। सारे फैकल्टीज ने मिल करके ये बुक बनाई है, एक प्रॉपर प्रैक्टिस बुक बनाई है। इस प्रैक्टिस बुक को अगर एक्सेस करना है फ्री ऑफ कॉस्ट, कुछ भी आपको चार्ज नहीं करना है या नहीं देना है, कोई सब्सक्रिप्शन नहीं लेना है, नथिंग। तो आपको बस प्ले स्टोर पे जा करके ये एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है और आप अपने सब्जेक्ट वाइज, टॉपिक वाइज जो है, चैप्टर वाइज जो है वो पूरे पूरे क्विज इस तरीके से लगा सकते हैं। ठीक है, तो ये याद रखिएगा कि प्लीज एप्लीकेशन जरूर डाउनलोड करना है। और अगर अभी तक आपने embibe का टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया है तो प्लीज टेलीग्राम भी ज्वाइन जरूर कर लें। उससे भी इंपॉर्टेंट शेड्यूल नहीं पता है तो take a screenshot of this schedule, screenshot ले लीजिए पूरे शेड्यूल का। इस तरीके से आपका शेड्यूल है। मेरी जो क्लास है वो ग्यारह बजे आपके होती है, ये रही। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन क्वेश्चन की सीरीज को, और, अ, पूरे क्वेश्चंस जो है वो अपन लगाएंगे आज। फर्स्ट क्वेश्चन से शुरू कर रहे हैं। पहला क्वेश्चन देखिएगा आपकी स्क्रीन पर। Who among the following issued Mazharnama in 1579? 1579 में किसने मजहरनामा की खो-, को जारी किया था? मजहरनामा बेसिकली एक रिलीजन से रिलेटेड, एक धर्म से संबंधित डिक्लेरेशन था, घोषणा पत्र था। और मजहरनामा बेटा लेकर आया था कौन? तो मजहरनामा लेकर आया था कौन? अकबर। ठीक है, जो अकबर जो थे इनके टाइम में मजहरनामा की घोषणा 1579। कई बार क्वेश्चन कर लेते हैं कि बताइए अकबर ने मजहरनामा की घोषणा कब करी, तो इसका ईयर भी याद रखिए कि 1579 में मजहरनामा की घोषणा हुई थी। ठीक है, ये बेसिकली आपके पूरे मुगल साम्राज्य के रूलर है। शुरुआत बेटा मुगल साम्राज्य की बाबर से होती है। पहला रूलर बाबर था, सेकंड रूलर हुमायूं था, फिर उसके बाद आपके जो है, अ, शेरशाह सूरी का एक ग्लिच जो है वो आ गया था, और देन आफ्टर हुमायूं राजा बना। हुमायूं के बाद आपके जो है वो फर्दर सीरीज चलती गई। चलिए फिलहाल इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या था? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर था बाबर।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Gautamiputra Satakarni was a ruler of. Gautamiputra Satakarni जो थे ये बेसिकली किसके शासक थे? पूर्वी गंगा के, मौर्यंस के, मौर्यंस यानी कि मौर्य एम्पायर बोलोगे, मौर्य साम्राज्य बोलोगे आप, पार्थियन के यानी कि प्रतिहान वंश और सातवाहन वंश। गौतमीपुत्र सातकर्णी करेक्ट आंसर करते हैं and the right answer is Satavahana वंश is the right answer. So Gautamiputra Satakarni जो है ये आपके सातवाहन वंश के रूलर थे। नॉर्मली आप पोस्ट गुप्ता, अ, और पोस्ट मौर्य वाला जो पार्ट है उसके अंदर आप ये पूरा एरिया पढ़ते हो, तो इससे भी क्वेश्चन बनता है कभी-कभी। सीजीएल, अ, जो है वो आपको प्रतिहान से, सातवाहन से, चोल से, चालुक्य से, पल्लव से, इस तरीके के क्वेश्चन देता है। तो ये सोच के छोड़ना मत कि यार नहीं आएगा, हो सकता है आप ही के में आ जाए। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। Dash is one of the most popular folk dance of Odisha. Odisha का फोक डांस, ओके, राउफ नहीं होगा, राउफ बेटा कश्मीर का फोक डांस है, याद रखिए ये कश्मीर का फोक डांस है। गिद्दा पंजाब, बिहार वाला part. Correct answer Dakhlai is the right answer. So Dakhlai जो है ये आपके उड़ीसा का फोक डांस के अंडर में आता है या फोक डांस में रहेगा। जितने क्लासिकल डांस है, जितने फोक डांस है, ये कवर कर लो क्योंकि इनसे रिलेटेड क्वेरी हमेशा मिलेगी। राइट आंसर करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। Dash became the fastest wicket keeper for India to affect 50 dismissal in test cricket. Test cricket में 50 बार आउट करने वाले भारत के सबसे तेज विकेट कीपर कौन बने थे? क्योंकि ये थोड़ा सा मे बी डेटा चेंज होता रहता है, ये तो आप लोगों को पता ही है, तो इसको थोड़ा सा करंट अफेयर पर ही लेना। करेक्ट आंसर करते हैं and the right answer is Rishabh Pant ji is the right answer. चर्चा में भी है इस समय, तो ऋषभ पंत आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, the liver is affected and skin and eyes turn yellow due to the deposit of bile pigment. ठीक है, which of the following digestive disorder is prescribed here?
मतलब कोई एक ऐसा रोग बताना है बेटा जिसमें आपका लिवर यानी कि यकृत जो है ना वो प्रभावित होता हो। ऑप्शन देखो, वॉमिटिंग, जॉन्डिस, कॉन्स्टिपेशन, डायरिया। अगर बहुत वैसे बात करोगे तो दो हिंट है इस क्वेश्चन में। एक तो आपका हिंट बेटा यही है बाइल पिगमेंट वाला, ठीक है, बाइल पिगमेंट येलो कलर में होता है पहली बात, ठीक है। दूसरा कह रहा है स्किन और आईज टर्न येलो, दूसरी हिंट ये है। तीसरा लिवर अफेक्ट हो रहा है। सारी चीजें होती हैं जॉन्डिस पीलिया में। सुनना बात को, जब भी आरबीसी रेड ब्लड सेल्स टूटती हैं, ब्रेक होती हैं, तो वो एक येलो कलर का पिगमेंट निकालती है जिसको अपन कहते हैं बिलीरुबिन। अगर ये मात्रा में ज्यादा हो जाए तो इट कॉज जॉन्डिस, और जॉन्डिस में लिवर यानी कि आपका जो यकृत है वो प्रभावित होता है। इवन जॉन्डिस अगर बिगड़ता है तो तो जॉन्डिस हेपेटाइटिस में कन्वर्ट होता है और एट लास्ट लिवर बर्स्ट होकर डेथ कॉज होती है। सो करेक्ट आंसर बी। मुझे कमेंट बॉक्स में आंसर कर दो, डायरिया में अफेक्टेड ऑर्गन, डायरिया में होने वाला प्रभावित अंग बता देना। चलिए आगे बढ़ेंगे, जब तक अपन नेक्स्ट क्वेश्चन पे आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में दे दीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, with which sports do you do you associate the name Prashanta Dora who passed away at the age of 44 in January 2021? जनवरी 2021 में जिनका 44 वर्ष की आयु में मात्र निधन हो गया था, किस खेल से संबंधित थे? करेक्ट आंसर करते हैं and the right answer is football. वो फुटबॉल से बेसिकली जो है वो संबंधित है। Correct answer D. स्पोर्ट्स, जब भी आप जैसे आप लोग प्रिपरेशन तो कर ही रहे होगे है ना, करंट अफेयर में स्पोर्ट्स मत छोड़ना। करंट अफेयर में स्पोर्ट्स से सबसे ज्यादा क्वेश्चंस आते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, which of the following plant hormone regulate growth particularly by stimulating cell elongation in stem? ठीक है, आपके प्लांट हार्मोन से क्वेश्चन है, बोल रहा है तनों में कोशिका वृद्धि, मेनली कौन सा हार्मोन है जो वृद्धि के लिए रिस्पॉन्सिबल है? बेटा एथिलीन हमेशा फलों को पकाने में सहायक है। फ्रूट राइपनिंग, फ्रूट राइपनिंग के लिए बेसिकली सहायक होता है, वो भी नेचुरली प्राकृतिक रूप में। करेक्ट आंसर ऑक्सिन, ऑक्सिन आपका करेक्ट आंसर है। ऑक्सिन की खोज सबसे पहले हुई थी, डार्विन ने ऑक्सिन नामक हार्मोन की खोज करी थी पौधों में। ये नंबर ऑफ सेल, ये कोशिकाओं की संख्या को एक्चुअली इंक्रीज करता है, बढ़ाता है।
ठीक है, और इसी से ये वृद्धि कॉज करेगा या वृद्धि जो है वो लेकर के आएगा। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका option number D. Next question आपकी स्क्रीन पर, which schedule of Indian Constitution, uh, demarcates the power of union and the state? ठीक है, कोई ऐसी सूची बतानी है जिसमें बेटा संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची वर्णित हो। करिए answer. Seventh, fourth, first, third. ठीक है, आंसर देखते हैं यहाँ पर। Seventh schedule is the right answer. सातवीं अनुसूची में ये सारी चीजें, मैं बहुत छोटी सी एक बहुत प्यारी सी ट्रिक बता देती हूँ। सात से सातवीं, सात से शक्तियों का विभाजन, ये जो टॉपिक है ना इसको अपन शक्तियों का विभाजन कहते हैं। ठीक है, तो शक्तियों का विभाजन कह लीजिए, पावर ऑफ डिविजन्स कह लीजिए, सेंट्रल स्टेट रिलेशनशिप कह लीजिए, केंद्र राज्य संबंध कह लीजिए, ये सब आपके सेवन शेड्यूल के अंडर में आता है। Fourth schedule allocation of seats in Rajya Sabha, Rajya Sabha में सीटों का, अ, जो है, अ, बेसिकली डिस्ट्रीब्यूशन वो फोर्थ में आता है। First schedule state and union territories को डिफाइन करता है। थर्ड शेड्यूल आपके ओथ्स डिफाइन करता है। ठीक है, करेक्ट आंसर आपका option number A. Next question आपकी स्क्रीन पर कह रहा है, Pancha is a traditional, uh, sarong worn by the men in the state of. Pancha जो है ये बेसिकली आपके किस राज्य में पहना जाने वाला एक, अ, मेल ड्रेस है? करिएगा answer. Kerala, Karnataka, Sikkim, Assam. Correct answer करते हैं and the right answer is Karnataka is the right answer. Karnataka में बेसिकली या कर्नाटक राज्य में पहना जाने वाला एक प्रकार का ड्रेस होता है पंचा। करेक्ट आंसर है। इस समय जितने भी जीआई टैग्स हैं उन पर भी ध्यान देना। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, निम्नलिखित में से कौन ओलंपिक में दो स्पर्धाओं मिश्रित युगल और महिला युगल के लिए क्वालिफाई करने वाला पहला भारतीय बैडमिंटन खिलाड़ी हुआ है? आंसर करिएगा, पहला भारतीय बैडमिंटन खिलाड़ी।
करेक्ट आंसर करते हैं and the right answer is Jwala Gutta is the right answer. Correct answer होगा आपका option number D. Next question आपकी स्क्रीन पर। When a river originate from a hill and flows in all direction, the drainage pattern is known as, ठीक है, बोल रहा है जब भी कोई एक नदी जो है वो पहाड़ों से निकलकर आपके सभी दिशाओं में बहती है तो वो जो जल का पैटर्न बनता है ना उसको अपन क्या कहते हैं? करिए आंसर। सिंपली पहाड़ों से निकलकर और फिर आपके पूरी डिस्ट्रीब्यूट हो रही है, इसको कहते हैं अपन रेडियल। करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी। ये जो पैटर्न है ये पैटर्न आपका रेडियल पैटर्न जो है वो बेसिकली कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, which of the following liquid has the highest pH? इनमें से किस एक लिक्विड का सबसे ज्यादा पीएच है? सबसे ज्यादा पीएच का मतलब हो गया एल्कलाइन, क्षारीय, क्योंकि सबसे कम होगा तो एसिडिक होगा, सबसे ज्यादा होगा तो एल्कलाइन होगा। ह्यूमन ब्लड का पीएच 7.4 समथिंग, ऑरेंज जूस का पीएच 3 समथिंग, लेमन जूस का पीएच 2.4 से 2.6 समथिंग, और मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का पीएच, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया क्या करता है, आपके बॉडी में जो एसिड है उसको न्यूट्रलाइज करता है, यानी कि इसका पीएच कम होगा, तो इसका पीएच आपके करीब 8 टू 9 के लगभग जाता है। तो सबसे ज्यादा पीएच किसका होगा? मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का। और जब पीएच ज्यादा होता है तो वो जो प्रोडक्ट है, वो जो चीज है वो कैसी होगी? अल्कलाइन होगी, क्षारीय होगी। Correct answer C. Next question आपकी स्क्रीन पर देखिएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है इनमें से कौन सी बुक दलाई लामा जी ने लिखी है? ओके, अ, ये क्वेश्चंस जो है, ये वाला क्वेश्चन, बुक वाले क्वेश्चन बहुत आते हैं और ज्यादातर ऐसा होता है कि बुक वाले क्वेश्चन याद भी नहीं रहते, तो इनको डायरेक्टली याद करने की कोशिश करना कि पूरी पूरी लिस्ट के साथ मत याद करना, याद रहते भी नहीं है वैसे, है ना। करेक्ट आंसर होगा the little book of encouragement is the right answer. ये है आपके दलाई लामा जी की एक लिखी हुई book. Correct answer C. Next question है रक्षा, सॉरी, रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन के नए अध्यक्ष कौन है?
करिएगा आंसर। समीर वी कामत, सुखबीर सिंह संधू, एस मुरलीधर या श्यामल घोष। ओके, करेक्ट आंसर करते हैं and the right answer DRDO का हेडक्वार्टर बेंगलुरु में स्थित है और डीआरडीओ के नए अध्यक्ष समीर वी कामत जो है वो चुने गए थे। करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए। जितने भी ऑर्गेनाइजेशन है, मैंने आपको आज की क्लास में तीन स्टैटिक पॉइंट बता दिए, जितनी भी आपकी ऑर्गेनाइजेशन है वो आपको पढ़नी है, बुक्स एक बारी पढ़नी है और उससे भी इंपॉर्टेंट सारे क्लासिकल और फोक डांस पढ़ने। एटलीस्ट ये तीन टॉपिक तैयार कर लो, क्वेश्चन पक्का मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, who among the following wrote the non-fiction The Paradoxical Prime Minister Narendra Modi and His India? निम्नलिखित में से किसने non fiction the paradoxical prime minister Narendra Modi and his India नामक जो बुक है वो बेसिकली लिखी थी? सलमान रुश्दी, शशि थरूर, अरुंधति रॉय या चेतन भगत? करिएगा आंसर। ठीक है, करेक्ट आंसर करते हैं and the right answer is Shashi Tharoor ji is the right answer. ये जो बुक है ये बेसिकली नरेंद्र मोदी की जो भी प्लानिंग्स हैं, जो भी योजनाएं हैं भारत के लिए, उनके रिगार्डिंग एक्चुअली ये बुक है जो कि शशि थरूर जी ने लिखी है। इंग्लिश सही करनी हो तो इनकी नॉवेल जरूर पढ़ लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, Which of the following is known as alkaline earth metal? <clears throat> Alkaline earth metal, alkaline earth metal जो है वो आपका सेकेंड ए ग्रुप में आता है पीरियोडिक टेबल में। छह एलिमेंट्स जो है वो आपके अल्कलाइन अर्थ मेटल के अंदर काउंट किए जाते हैं। और इसमें अगर मैं बात करूं कि कौन सा अल्कलाइन अर्थ मेटल है तो बेटा केवल मैग्नीशियम जो है ना ये आपके अल्कलाइन अर्थ मेटल के अंडर में आता है, या मृदा क्षारीय धातु अपन इसको कहते हैं। Correct answer A. Next question आपकी स्क्रीन पर, which of the following place is not located on the bank of river Ganga? निम्नलिखित में से कौन सा स्थान गंगा नदी के तट पर नहीं है? क्या वाराणसी गंगा के किनारे नहीं है, कानपुर नहीं है, हजारीबाग नहीं है या, या फिर फाफामऊ नहीं है? ग-, वाराणसी और कानपुर तक तो ठीक था, दो ऑप्शन ने इस क्वेश्चन को थोड़ा सा टफ बना दिया है ना।
करेक्ट आंसर करते हैं and the right answer is Hazaribagh is the right answer. Hazaribagh Ganga के किनारे नहीं आता। गंगा जो है वो भारत की सबसे लंबी नदी में आती है, 2525 मीटर की जो है वो किलोमीटर की जो है वो इसकी लेंथ है। और भारत में यूपी, सॉरी उत्तराखंड लिखना पहले, Uttarakhand, then after UP, UP के बाद आपका थोड़ा सा झारखंड वाला पार्ट, उसके बाद बिहार वाला पार्ट, वेस्ट बंगाल वाला पार्ट और फाइनली आपका बांग्लादेश। इतने एरिया से होकर के जो है वो गंगा निकल जाती है। तो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा option number C. Next question आपकी स्क्रीन पर कह रहा है which of the following companies announce the launch of India's first virtual academy program Sport Academy. किस कंपनी ने भारत की पहली virtual academy programme e sports academy जो है वो शुरू करने की घोषणा करी है? काफी जानी मानी कंपनी है ये, जियो नहीं है। Correct answer Asus is the right answer. इनका बेसिकली एक लॉन्च आया है जो कि ई स्पोर्ट्स से रिलेटेड है। Correct answer A. Next question, who among the following is one of the author of Hitman, the Rohit Sharma's story? निम्नलिखित में से कौन the Hitman, the Rohit Sharma story के लेखक है? बेसिकली बायोग्राफी है ये। जी कृष्णन, अनुपम खेर, संजना देसाई या फिर एस हरीश। करिएगा answer. Correct answer S Harish is the right answer. Sorry, S Harish नहीं, correct answer is G Krishna is the right answer. G Krishnan जो है इन्होंने बेसिकली रोहित शर्मा की द हिटमैन नामक बुक रचित करी थी। करेक्ट आंसर आपका A. Next question, who among the following was the first player from the Indian subcontinent to play for a European football club? Okay, correct answer करते हैं and the right answer is Mohammad Salim is the correct answer. Mohammad Salim जो है इन्हें बेसिकली इंडियन सबकॉन्टिनेंट में आ, इस चीज के लिए चुना गया था। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका option number B. Next question देखिएगा, which sultan establish a separate department, दीवाने आमिर या अमीर कोही कह लो या दीवाने कोही कह लो, to take care of agriculture. अमीर कोही बेटा दिल्ली सल्तनत में स्टार्ट किया गया था। दिल्ली सल्तनत में एक रूलर था, उसको पागल बादशाह भी कहते थे। चलो एक हिंट दे दिया मैंने।
पागल बादशाह भी कहा जाता था, लेकिन आ, बहुत इंटेलिजेंट रूलर्स में से एक थे। बस वो बात अलग है कि उनकी कहानियां, उनकी योजनाएं लोगों को समझ नहीं आ पाई। ठीक है, करेक्ट आंसर करते हैं and the right answer is Mohammad bin Tughlaq. Mohammad bin Tughlaq ने दीवाने कोही या अमीर कोही नामक एक डिपार्टमेंट की शुरुआत करी थी जो कि एग्रीकल्चर से रिलेटेड था, यानी कि आपके कृषि से संबंधित था। करेक्ट आंसर आपका option number D. Next question, who among the following is the author of the book Sea of the Poppies? Sea of the Poppies नामक जो बुक है उसके ऑथर बताइएगा। करेक्ट आंसर करते हैं and the right answer is Amitav Ghosh is the right answer. Amitav Ghosh जो है इन्होंने बेसिकली आपके ये बुक की रचना करी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यशोविग्रह, महीचंद्रा और चंद्रदेव डैश वंश के पहले तीन शासक थे। चौहान वंश, मराठा वंश, गहड़वाल या वाडियार। योशी, इसमें आपको शायद चंद्रदेव शायद पता हो, नहीं पता है तो कोई बात नहीं, मैं बता दे रही हूँ। करेक्ट आंसर करते हैं and the right answer is Gahadwal is the correct answer. ठीक है, गहड़वाल आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Ghiyasuddin Tughlaq was a governor of dash during the region of Alauddin Khilji. Alauddin Khilji जब भारत में राज कर रहा था तो बेसिकली उस समय गयासुद्दीन तुगलक कौन था? क्योंकि गयासुद्दीन, अलाउद्दीन खिलजी के तुरंत बाद ही फिर ये आपके तुगलक आ गए थे खिलजी के बाद। सही है, ये उस समय पर पंजाब का गवर्नर था, या कहिए पंजाब को बेसिकली उस समय एडमिनिस्ट्रेटर, एडमिनिस्ट्रेशन पंजाब का कर रहे थे। Correct answer B. Last question कह रहा है, चिंकारा मध्य प्रदेश राज्य में लोकप्रिय एक संगीत वाद्य यंत्र है। अगर आपने अभी तक एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं करी है embibe की तो प्लीज डाउनलोड कर ले। चिंकारा एमपी का बेसिकली एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है बेटा, करिएगा आंसर। प्लेट नहीं, stringed is the right answer. ये बेसिकली आपका स्ट्रिंग्ड करके पूरा एक इंस्ट्रूमेंट है। सो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका क्या, option number A, and the right answer is option number A. Okay, here we complete this session. तो आज के session को हम यहीं खत्म करेंगे और ऐसे ही रोज SSC CGL का मॉक टेस्ट मैं करा रही हूँ। तो ये मॉक टेस्ट को अटेंड करने के लिए सुबह ग्यारह बजे आइए, ज्यादा टाइम नहीं होता है, मात्र आधे घंटे का ही रहता है। तो उस आधे घंटे में बहुत सारे क्वेश्चंस गैदर कर सकते हो। ठीक है, चलिए मिलते हैं हम आप लोगों से नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए थैंक यू सो मच, ख्याल रखिए, प्रिपरेशन करते रहिए। बाय बाय एंड जय हिंद।
Keep imbibing. We believe in you.